हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं जावेद रसूल और आप देख रहे हैं JR Tech4U। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं आप सब लोग अच्छे होंगे। तो ये मेरा एसी है, इसने कूलिंग करना बंद कर दिया था, तो इसको मैंने खुद से ही मात्र दो सौ रुपये में ठीक किया है। तो कैसे किया है, चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको चेक करा देता हूँ। ये देखिए, आउट इंडोर इसका चालू है, इसका फ़ैन चालू है, मगर कूलिंग बिल्कुल भी नहीं है। आउटडोर में इसका कंप्रेसर चालू है, मगर फ़ैन इसका चालू नहीं है। तो इसको मैंने खोल लिया और यहाँ से capacitor निकाला है, क्योंकि फ़ैन अगर नहीं चलता है तो उसमें capacitor का प्रॉब्लम होता है, या तो फ़ैन फूक गया होगा या capacitor ख़राब होगा। तो मोस्टली capacitor का प्रॉब्लम रहता है। तो इसको निकालने से पहले आप लोग इसका एक फ़ोटो खींच के रखें और कोई video बना लें अच्छे से, ठीक से, जो सही से कनेक्शन दिख रहे हो, कौन सा वायर कहाँ लगा हुआ है। तो ये इसका फ़ैन देखिए, फ़ैन इसका बिल्कुल भी नहीं चल रहा था, बस खाली ऐसे हिलता था और रुक जाता था। तो मैंने ये capacitor इसका निकाल लिया है। ये देखिए, ये चालीस चार का है, चालीस प्लस चार यू एफ डी। ये देखिए, तो ये मैंने निकाल के अब मैं इसकी जगह पे ये दूसरा एक लाया हूँ, चालीस चार का, चालीस चार यू एफ डी। यहाँ लिखा हुआ रहता है और जो मैं लाया हूँ उस पर भी लिखा रहेगा, डब्बे पे भी लिखा हुआ होगा। ये देखिए, ये लिखा है चालीस चार यू एफ डी, ठीक है, और वोल्ट भी लिखा है साथ में। तो मैं ये मेरे को मात्र लोकल मार्केट से मैं लाया था, मेरे नज़दीक में एक दुकान है जहाँ पर एसी फ्रिज का सामान मिलता है, तो मात्र दो सौ रुपये का मेरे को मिला था। अब इसको देखिए, इसकी पिन का सेटअप थोड़ा अलग है, इसमें अलग है, मगर चिंता करने की बात नहीं है। ये चार पिन का जो सेट है, इस पे सी लिखा है और इस पे एफ लिखा है और इस पे एच लिखा है, ठीक है, सिंगल पिन पे। ऐसे ही इसमें यहाँ पर देखिए सी लिखा है, इस ये चार पिन है, मतलब पिन एक ही है मगर इसमें सेगमेंट इसके चार हैं क्योंकि इसमें ज़्यादा वायर आएंगे। और इस पे एफ यानी फ़ैन, इस पे फ़ैन लिखा है पूरा और इस पे एच लिखा है, ठीक है। तो जैसे जैसे इसमें जैसे इसमें सी लिखा था तो सी में तीन वायर थे, एफ में एक वायर था और एच में एक वायर था पिंक कलर का। तो चलिए मैं इसको लगाता हूँ इसी तरीके से, जैसे आपने फ़ोटो खींचा होगा उसी हिसाब से लगा सकते हैं।
तो मैंने देखिए, मैं पहले रेड वायर लगाता हूँ जो सी पिन में लगा हुआ है। उसमें चार सेगमेंट हैं तो उसमें तीन वायर आएंगे। तो वो चार सेगमेंट में से कोई सा वायर भी कहीं लगेगा तो कोई दिक्कत नहीं है, मगर टर्मिनल सी होना चाहिए, ठीक है। तो नीचे मैंने वाइट वायर लगा दिया एफ में, सिंगल सिंगल एक। अब ये ब्लू वायर और रेड वायर, दो ब्लू वायर और एक रेड वायर सी टर्मिनल में हम लगाएंगे, ठीक है। ये देखिए ध्यान से दोस्तों, इसमें जल्दबाजी ना करें, बहुत ध्यान से सोच के करेंगे तो कोई मुश्किल नहीं है इतना। मैंने भी इसको पहली बार ही किया है। जब मैंने किया तो मैंने सोचा आपके साथ शेयर करूं, तो मैंने इसलिए video बना दी, इसलिए खोलने की video नहीं बनी, आधी अधूरी ऐसी बनी है। तो जो भी बनी है, जो इन्फॉर्मेशन है मैं वो आपको दे रहा हूँ। तो ये देखिए मैंने सारे वायर लगा दिए। सी पे मैंने तीन वायर लगाए हैं, एफ पे एक वायर वाइट वाला और पिंक वाला एक सिंगल एच पे। अब ये ऊपर से इसका क्लिप है, एक साइड इसमें हुक सा बना हुआ है और दूसरी साइड इसमें स्क्रू है। तो इसको हम लगा देते हैं और स्क्रू से टाइट कर देते हैं। ये थोड़ा थिकनेस में ज़्यादा है इसलिए थोड़ा सा दिक्कत होगी, मगर स्क्रू लगाना ज़रूरी है, ठीक है दोस्तों। तो ये देखिए मैंने लगा दिया है, ये मैंने इसमें स्क्रू टाइट कर दिया है सही से। फ़ोटो ज़रूर खींचें इस कनेक्शन का, वरना आप अगर एक्सपर्ट नहीं हैं और थोड़ा बहुत नॉलेज रखते हैं तो आप फिर भूल जाएंगे, तो फ़ोटो ज़रूर खींचें। तो ये मैंने लगा दिया। अब मैं इसको चेक कर लेता हूँ ओपन पे ही। ये देखिए मैंने चालू करवाया था तो ये इसका फ़ैन चालू हो गया। ये देखिए फर्स्ट क्लास फ़ैन चालू हो गया। पहले थोड़ा सा ऐसा खाली हिल के रह जाता था। तो इसको देखिए सही से चल रहा है ये फ़ैन, तो कूलिंग भी आ ही जाएगी। तो चलिए अब इसका हम बॉडी पार्ट जो है कैबिनेट वो लगा देते हैं। तो ये सामने का मैंने लगा दिया, इसके इसमें छः स्क्रू होते हैं, दो साइड में ऊपर नीचे दो दो और दो सामने नीचे की साइड। तो दोस्तों video अगर पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। तो दोस्तों जो इन्फॉर्मेटिव video होती है उस पर कम व्यू आते हैं, जबकि इन्फॉर्मेशन अगर आप कहीं से लेने जाओगे तो आपको ऐसे ही तो मिलेगी नहीं। ये लोग, ये तो आप भी जानते हो। और मैंने देखा है यूट्यूब पे आलतू फालतू video पे मिलियंस में व्यू रहते हैं। तो ये आपके नॉलेज के लिए जो video रहती है, मैं तो मानता हूँ कि ऐसी video पे मिलियंस मिलियंस में व्यू आनी चाहिए, मेरी हो या किसी और की हो।
तो चलिए जो भी है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट भी करें। तो ये जाली लगा के ऐसे थोड़ा ट्विस्ट करना पड़ता है, वहाँ पर स्लॉट बना रहता है और एक स्क्रू रहता, एक सिंगल स्क्रू रहता है, उससे टाइट कर देते हैं। तो ये मैंने लगा दिया, पूरा फिटिंग कर दिया इसका। तो चलिए अब इसकी कूलिंग चेक करते हैं। ये देखिए ये चल गया है। ये डिस्प्ले वाला नहीं है, daikin का एसी है, मगर कूलिंग आना चालू हो गई है। तो चलिए दोस्तों, मिलता हूँ अगर अपनी अगली किसी video में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।